नीट परिक्षा में धांधली का आरोप लगाते हुए छात संगठर पूरे देश भर में प्रदर्शन कर रहे हैं, NTA के खिलाफ नारेबाजी हो रही है, जो मौझूदा हालात हैं, उस पर हम पटना में अभियर्थियों से बात करेंगे, हमारे साथ वैसे अभियर्थी हैं, ज जिस तरह का रिजल्ट आ रहा है, बहुत सारे बच्चे हैं, जिनको बहुत अच्छा माक्स है, उन्हें एम्स दिल्ली भी नहीं मिलेगा, जो हमारा ड्रीम कॉलेज होता है, और यहां पे सिक्स फिफ्टी वाले को भी सुनने में आ रहा है, कि वो लोको भी अच्छे जिसमें पता चल रहा है, बहुत सारे बच्चों को एक जैसे माक्स आ गए हैं, और वो एक ही सेंटर पे के थे, तो यह सारे न्यूस आ रहा है, तो लग रहा है कि हां, लीक तो हुआ है, पांच माई को परिच्छा में आ बैठी थी, जी, आच्छे कब से त्यारी कर रही थी मेरे 12th के साथ था, तो अपियरिंग था, तो 11-12 में मैंने पढ़ाई की थी आपकी कैसे माक्स रहें? माक्स अच्छे रहें, पर वहीं है कि कट अफ इतना उपर जा रहा है, तो ऐसे तो नहीं लग रहा है कि result हो जो जैसे कहा ये जा रहा है कि 67 अभिर्थियों को जो है 100 फिजदी परणाम मिला है परिक्छा में, तो इस पर सवाल खरे हो रहे हैं, एक ही सेंटर से कई टॉपर्स निकले, तो अप लोग को लग रहा है कि कहीं घोटाला हो गया है? हाँ, हमें लग रहा है, बहुत साथ निउस जैसे कि चल रहा है, अभी तो ऐसे तो विश्वास हो रहा है कि घोटाला तो हुआ ही है, तब भी जा करके इतने बच्चे को एक जैसे result आ रहे हैं, बहुत सारे टॉपर हैं, सबको 720 है, तो कहीं न कहीं तो कुछ न कुछ हुआ ह ग्रेस पर भी सवाल उट रहा है, ग्रेस जैसे कि बहुत सारे कुछ बच्चे को 780 है, 719 है, तो ये marks पॉसिबल ही नहीं है, 760 पॉसिबल है और 720 उसके बाद, या उससे कम होगा तो 715, 718 और 719 पॉसिबल ही नहीं है क्या आप मांग करती हैं कि परिक्षा को रद किया जाए, काउंसलिंग पर रोक लगे? जी, मेरा ये मांग है कि परिक्षा को कैंसिल किया जाए किछना घंट आप दिन भर में आप पढ़ती थी? 8-9 रोज दिन आपका कैसा रिजल्ट रहा? मेरा रिजल्ट तो ठीक है, लब कि उसमें भी कुछ गरबड़ी होने क्या संका आपको लग रही है? ने, मेरे रिजल्ट में कुछ खास गरबड़ी नहीं है और भी अभिरती हमारे साथ है, क्या नाम है? दिपाली कुमारी नीट परिक्षा में आप सामिल हुई थी इस बार? जी, हुए थे जो स्थिती है, उसे क्या लग राए कि परिक्षा रद किया जाए? जी, मेरे एकॉर्डिंग तो बिलकुल ही होना चाहिए क्योंकि जब आपको पता चल गया पटना पुलिस भी फाइप माई कोई साम को बता दी थी कि हाँ नीट परिक्षा का पेपर लिख हो गया है कितने लोगों आपे 13 लोग में भी अरेश्ट भी हुए थे तो इस पे अभी तक कोई NTA ने एक्षन भी नहीं लिया अगर ऐसे ही चलता रहे तो आने वाले टाइम में अभी तो 67 बच्चे ही टॉप की हैं 720 में 720 आने वाले समय में दोसर हो सकते हैं तो इस पे बिचार करना चाहिए आप लोग के भविस्त के साथ खिलवार हो रहा आप यह महसूस कर रहे हैं हाँ बिलकुल हो रहा है और फिर से अभी तो हमारे निव पर्धान मंत्री भी बने हो हैं तो हम चाहेंगे कि वो भी इसमें कुछ मुद्दा हुठाएं क्योंकि फ्यूचर डॉक्टर तो हमील होने वाले हैं आने वाले समय में तो अगर अभी grace marks दे कर पता चला है कि कुछ बच्चे जो होते हैं जिनको दो दो सनमबर का grace मिला है ऐसे देखा जाए तो chemistry क्या होता है 180 का होता है physics 180 का होता है तो grace सी दो सनमबर आप दे दे रहे हैं किस बेसिस बे कर सकते हैं कि वो अच्छे डॉक्टर बनेंगे फ्यूचर में कितना घंटे त्यारी करती थी एक दिन में ये तो लिमीट नहीं था पहले इस स्टार्टिंग में थे तो आठ नौ घंटा पड़ते थे लेकिन जब नीट का नीट पास आये था तो जब मैं थी कि दब तो 12 घंटा-13 घंटा होई गया था क्या मांग करती हैं कि परिक्षा को रद किया जाए काउंसलिंग पर रोक लगे हाँ काउंसलिंग पर रोक लगे और परिक्षा को भी रद करना चाहिए क्योंकि ये फ्योचर का सवाल है और बहुत बच्चे हैं जो सिक्ष्ट पर 50 मार्क्स लाकर भी हमको कॉलिज नहीं मिल रहा है नहीं तो इसे इंकार नहीं करना चाहिए इस पर हम चाहेंगी कि हमारे प्रधान मंत्री मोधी जी है श्री नरिंद्र मोधी वो इस पर बिचार करें और इस पर कुछ डिसीजन सही डिसीजन लिया जाए क्योंकि ये बहुत बड़ा स्कैम है डॉक्टर बनने का सपना है क्या लगता है कि स्थिती ऐसी रही तो फिट मुस्किल हो जाएगी आगे चलिए हाँ जब ऐसा सिच्वेशन रहेगा हर बार तो मते की हमारा जो मनुमल एकदम तूट गया है और ऐसा लगता नहीं है कि डॉक्टर बन पाएंगे लोग इतना मेहनत के बाद भी तो ये हमको लगता है कि इसकेम है और री नीट होना चाहिए आपका क्या नाम है रीतिका कुमारी आप नीट परिक्षा दी थी इस बार पांच माई को इसका बहुत ही बुड़ा प्रभाव हमारे उपर पढ़ रहा है जिस तरीके से अभी रिजल्ट आ रहा है मतलब जैसे आया है एक साथ 67A स्टूडेंट को 720 मार्क्ष कैसे आ गया एक सेंटर सी 8A स्टूडेंट कैसे टॉप कर गया वो भी जिनका रॉल नंबर एक्जेकली आस पास में थे ऐसा लगता है जो एक ही रूम में बैठे हुए स्टूडेंट थे जिनको 8A स्टूडेंट को 720 आ गया है 720 मार्क्ष आने के बाद भी रैंकिंग का भी बहुत प्रावलम है बहुत सारे बच्चे हैं जिनको 630 मार्क्ष पे भी रैंक जादा है और 700 मार्क्ष पे भी रैंक कम है इस बार इस एक्जाम में बहुत ही जादा प्रावलम हुआ है बहुत ही इस एक्जाम में धांदली हु नहीं मिल रहा, अगर 650 पे भी अच्छा कॉलेज नहीं मिल रहा, तो किस उमीद से तयारी करे, नंबर अफे स्टुडेंट इतना जादा है, 25 लाख इस येर स्टुडेंट अपियर हुए थे, नेक्स्ट येर इनका संख्या और भी बढ़ जाएगा, तो फिरां कैसे ये, आप क्या नाम है आपका है, रितिका कुमारी, रितिका एक दिन में कितने देर पढ़ती थी, कैसी तयारी करती थी, कोचिंग के अलावे, कोचिंग के अलावे 7-8 गंटे स्टुडी करती थी, आपको मैं डॉक्टर बनने का सपना लिया, आप लोग तयारी कर रही थी, फिर से रिजल्ट कैसा रिजल्ट एवरेज था, बट रैंकिंग बहुत आगे जा चुका है, उससे बहुत ज्यादा मनोबल पर असर पढ़ रहा है, ऐसा लगता नहीं है कि किस उमीद के साथ नेक्स्ट येर के लिए प्रिपेर करें, क्योंकि हमारे साथ हमारे पैरेंट्स का भी उ हमारे साथ प्रोफेसर आसुतोस जहां है, जो बच्चों को त्यारी कराते हैं, पटना के बहुत जाने मने हैं प्रोफेसर है, बवाल तो पूरे देश भर में हो रहा है, आप लोग की क्या सला है ऐसी इस्तिती में? पहले तो हम लोगों को क्रोनलोजी समझना पड़ेगा, एक कहावत है ना, कि डाल में कुछ काला है, लेकिन NTA ने ये जो पूरा नीट स्कैम है से ये साबित हो गया कि पूरी डाल ही काली है, अगर हम लोग पीछे जाएं, अगर पांच माई की तरफ जाएं, जिद नीट का भे दिया था, तो पहला मुद्दा ये है, फिर जब रिजल्ट आया, तब जो मन मुताबिक रिजल्ट होना चाहिए, बच्चों के वो नहीं रहा और देखा गया कि 67 बच्चों को फुल मार्स आया, जो कि 20 सालों में कभी नहीं हुआ है, मैक्सिमम 2-3 बच्चों को फुल मा ये भी ग्रेस मार्क्स के मुद्दे पर NTA ने क्लारिफिकेशन कब दिया, NTA ने तब क्लारिफिकेशन दिया, जब देखा कि बच्चे और टीचर्स बहुत हंगामा क्रिएट कर रहे हैं, और ग्रेस मार्क्स में भी ये सबसे बड़ा सवाल है, कि 200 तक ग्रेस मार्क्स कैसे ये जा सकते हैं, कई सेंटरों से, कई टॉपर एक ही सेंटरों से निकले हैं, हमने जो पूरा रिजल्ट देखा, उसमें दिखा, कि 62 से ले करके जो 69 सीरियल नंबर तक जो भी है, टॉपर्स है, वो सब कई ने कई एक ही सेंटर के हैं, तो इस पे भी सवालीय निशान उठता है कि एक ही सेंटर से इतने सारे बच्चे टॉपर्स कैसे हो सकते हैं अब चुकि मामला चला गया है पेटीशन चला गया है मानिया सरवोच नेयाले के पास तो वहां तो वहां जो चीफ जस्टिस है उन लोगों ने तो बता दिया है कह दिया है कि इस पर हम तो सुनवाई नहीं करेंगे लेकिन NTA से क्लारिफिकेशन मांगा गया है और NTA ने भी तो जांच के लिए कमिटी के गठन किया तो क्या खाना पूर्ती है या कुछ होगा ने ये तो खाना पूर्ती है हम लोग ना NTA की कमिटी जो जो भी जांच परताल करेगी उस पर विश्वास नहीं रखते ह हैं अगर सुप्रीम कोट की कमिटी अगर इस पर जांच परताल करे तो उस पर बच्चों को टीचर्स को अभिवाओं को भरोसा होगा हम चाहते हैं कि सुप्रीम कोट एक इंडिपेंडेंडन कमिटी बना करके उसकी जांच परताल करें